Hello guys, my name is Manish Thakur and welcome to my channel Stocks and Gains. So guys, बात कर लेते हैं कल की Market की। कल Market कहाँ मूव कर सकता है, कौन कौन से stocks हम ट्रेड कर सकते हैं। सो गाइस, उससे पहले देख लेते हैं आज आज एक्सपायरी थी निफ्टी में। आज आपने देखा निफ्टी गैप डाउन ओपन हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद इसमें जो है सेलिंग प्रेशर बना रहा निफ्टी में और निफ्टी जो है 11,312 पे जाके जो है क्लोज हुआ। माइनस नाइन्टी सिक्स पॉइंट्स का इसने जो है आज लो लगाया निफ्टी ने। तो अगर कल की बात करें हम, कल निफ्टी को कहाँ जो है हम ट्रेड कर सकते हैं। सो यहाँ पे देखिए निफ्टी निफ्टी ने जो अपना ये जो लो लगाया, ये जो आप आज कैंडल बनी निफ्टी की, ये इनवर्स डोजी टाइप कैंडल है। यहाँ पे देखिए ये जो कैंडल बनी इसमें साफ साफ दिख रहा है कि जो सेलिंग प्रेशर है निफ्टी में वो आज बहुत था। निफ्टी जो है सबसे पहले तो गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद निफ्टी में सेलिंग प्रेशर रहा। तो अब निफ्टी कल कहाँ मूव कर सकता है, तो यहाँ पे देखिए, अगर हम यहाँ पे देखें इस पॉइंट पे अगर हम देखें तो निफ्टी यहाँ पे जो एक ट्रेंड लाइन बना रहा है, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन है निफ्टी बना रहा है यहाँ पे। अगर कल या आने वाले कुछ दिनों में निफ्टी ये ट्रेंड लाइन जो है ब्रेक करता है, यहाँ से अगर ये निफ्टी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो नेक्स्ट जो इसका सपोर्ट बन रहा है वो इस पॉइंट पे आके बन रहा है। यहाँ पे इस पॉइंट पे आके जो है निफ्टी सपोर्ट ले सकता है। कौन से लेवल पे सपोर्ट ले सकता है ये? दस हज़ार नौ सौ से लेके दस हज़ार आठ सौ के बीच में तक ये जो है निफ्टी सपोर्ट ले सकता है। अगर ये ट्रेंड लाइन टूटी निफ्टी की तो ये दस हज़ार नौ सौ से लेके दस हज़ार आठ सौ तक जो है सपोर्ट ले सकता है। उसके बाद जो है निफ्टी रिट्रेस कर सकता है ऊपर की तरफ। और अगर ये ट्रेंड लाइन टूटी डेफिनेटली जो है ये सपोर्ट जो है ये टारगेट हमें देखने को निफ्टी में ज़रूर मिलेगा। और एक कौन से सपोर्ट कौन से ट्रेंड लाइन है ये अगर देखा जाए, अगर हम इसको 15 मिनट्स की टाइम फ्रेम पे अगर हम आ जाएं तो यहाँ पे देखिए निफ्टी, यहाँ पे देखिए निफ्टी यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ था पिछले दिन, यहाँ पे gap up gap down open हुआ, या यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ था। तो गैप डाउन ओपन होने के बाद निफ्टी रेंज में रहा टोटल, उससे पहले भी रेंज में था निफ्टी जो है पूरा रेंज में रहा। आज अगर जिसने ऑप्शन सेलिंग की होगी डेफिनेटली उसको बहुत ही अच्छा जो है प्रॉफिट मिला होगा, और जो जिन्होंने बाय किया होगा वो डेफिनेटली जो है लॉस में रहे होंगे। तो ऑप्शन सेलिंग जिन्होंने किया उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ। तो अब ये जो रेंज में रहा, अब कल अगर निफ्टी देखा जाए तो कल अगर निफ्टी दस हज़ार दो सौ पचास इसके नीचे अगर निफ्टी निकलता है तो डेफिनेटली जो है हमें दस हज़ार दो सौ से लेके दस दस हज़ार वन सेवेंटी फाइव तक का या वन सेवेंटी तक का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है निफ्टी में। अगर कल दस हज़ार दो सौ पचास के नीचे जो है निफ्टी ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है निफ्टी, डेफिनेटली हमें ये टारगेट ज़रूर देखने को मिलेगा अगर निफ्टी जो है गैप डाउन ओपन होता है। क्योंकि यहाँ पे देखिए, और आने वाले कुछ दिनों में हो सकता है हमें दस हज़ार नौ सौ तक का लेवल भी जो है निफ्टी में दिखाई दे अगर वो ट्रेंड लाइन टूटी, जो मैंने आपको ट्रेंड ट्रेंड लाइन बताई आपको वन डे की टाइम फ्रेम पे, जो मैंने आपको ट्रेंड लाइन बताई, यहाँ पे देखिए वन डे की टाइम फ्रेम पे जो मैंने आपको ट्रेंड लाइन बताई अभी, अगर ये ट्रेंड लाइन निफ्टी ने ब्रेक की, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन अगर निफ्टी ने ब्रेक की तो डेफिनेटली जो है हमें दस हज़ार नौ सौ का जो लेवल है निफ्टी का वो ज़रूर देखने को मिल सकता है आने वाले कुछ दिनों में। और अगर बाइंग साइड अगर बात करें तो बाइंग साइड सबसे पहले निफ्टी को ये जो इसका पॉइंट है यहाँ पे इसके ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा दस हज़ार three hundred fifty, ten thousand three hundred fifty के ऊपर अगर निफ्टी सस्टेन करता है तो ही हम जो है बाइंग साइड जो है निफ्टी को प्रेफर करेंगे। निफ्टी बाइंग साइड जाएगा तो दस हज़ार चार सौ से लेके दस हज़ार पाँच सौ तक का जो है निफ्टी जो है टारगेट दिखा सकता है। पर दस हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर निफ्टी को सस्टेन करना पड़ेगा, उसके साथ ही हम उसके साथ ही हम निफ्टी को बाइंग साइड देख सकते हैं। दस हज़ार छः सौ तक भी निफ्टी जा सकता है अगर दस हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर जो है निफ्टी जो है सस्टेन करता है। और अगर Banknifty की अगर हम बात करें, Banknifty को अगर देखा जाए, अगर Banknifty को अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए Banknifty यहाँ पे हमने खोल दिया, तो देखिए यहाँ पे Banknifty अगर हम इसको भी फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पे अगर हम आ जाए, सेम जैसा निफ्टी का सिनेरियो था Banknifty का वैसे ही इसका रहा। यहाँ पे देखिए पिछले दिन एक गैप अप ओपन हुआ था लेकिन पूरा रेंज में रहा, यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ फिर भी पूरा रेंज में रहा। तो <coughs> तो जो भी जैसा निफ्टी ने परफॉर्म किया वैसे ही Banknifty ने परफॉर्म किया। वैसे ही अगर Banknifty को अगर ऊपर जाना होगा तो सबसे पहले इसको twenty two thousand one hundred के ऊपर अगर सस्टेन करता है Banknifty तो हम इसमें बाइंग साइड देखेंगे। लेकिन अगर इस इसके ऊपर सस्टेन नहीं करता है, इस लेवल के ऊपर जो है Banknifty सस्टेन नहीं कर पाता है, तो हम जो है इसको सेलिंग साइड लेके चलेंगे। अगर कल Banknifty जो है इक्कीस हज़ार आठ सौ के नीचे निकलता है, गैप डाउन ओपन होता है और इक्कीस हज़ार आठ सौ के नीचे निकलता है Banknifty, तो हम इसमें इक्कीस हज़ार छः सौ से लेके चार सौ तक का जो है टारगेट Banknifty में देख सकते हैं कल के लिए। अगर ये टूटता है तो डेफिनेटली जो है हमें ये टारगेट देखने को मिल सकता है Banknifty में। और अगर ऊपर की तरफ जाना होगा तो सबसे पहले Banknifty को अपना twenty two thousand one hundred के ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा, तभी हम जो है Banknifty में बाइंग साइड जो है Banknifty को कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कल हम कौन-कौन से स्टॉक जो है वो ट्रेड कर सकते हैं, किन किन stocks में हम बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। सो, सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है सो गाइस, सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है axis bank. Axis bank जो है कल काफ़ी अच्छा स्टॉक लग रहा है कल के ट्रेडिंग के लिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है 432 लेवल पे, 4432 के लेवल पे। अगर कल इस लेवल के नीचे अगर जो axis bank वो निकलता है तो हमें यहाँ तक का ये जो सपोर्ट बन रही है यहाँ पे आके जो है Banknifty ये अपना axis bank जो है वो सपोर्ट लेगा, उसके बाद ही axis bank जो है रिट्रेस कर सकता है। तो ये कौन सा लेवल है, अगर 432 के नीचे अगर कल axis bank निकलता है तो हमें इसमें 425 से लेके 416 तक का जो है हम इसमें टारगेट देख सकते हैं axis bank में कल के लिए। अगर इसके नीचे निकलेगा तो डेफिनेटली जो है हम इस लेवल्स के लिए जो है उसको ट्रेड करेंगे कल के लिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर इसके नीचे निकला तो यहाँ पे इसकी सपोर्ट बनती है पहली 425 के लेवल पे और उसके बाद बनती है 416 के लेवल पे। तो ये जो सपोर्ट है इसके बाद ये जो है जो axis bank जो है कल परफॉर्म कर सकता है, कल उसके बाद रिट्रेस कर सकता है अगर इन सपोर्ट पे पहुंचा तो। और अगर बाइंग साइड अगर हम बात करें तो अगर बाइंग साइड axis bank को जाना होगा तो सबसे पहले अपना ये जो इसका लेवल है 440 का, इसके ऊपर अगर निकलता है axis bank तो ही हम इसमें बाइंग साइड ट्रेड कर सकते हैं। कौन से लेवल के लिए, 450 तक के लेवल के लिए जो है हम इसमें कल ट्रेड कर सकते हैं axis bank में अगर ये 440 के लेवल के ऊपर निकलता है। क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे 1 2 3, अगर इसके ऊपर निकला तो नेक्स्ट जो इसका रेजिस्टेंस बनता है वो 450 के करीब बनता है, तो 450 के लेवल भी हमें देखने को मिलेगा। अगर ये 440 के लेवल के ऊपर निकला तो हमें डेफिनेटली जो है ये लेवल जो है इसमें देखने को मिलेंगे। सो गाइज अगला स्टॉक जो है हमारा जिसमें हम कल ट्रेडिंग कर सकते हैं वो है, सो गाइज अगला जो हमारा स्टॉक है वो है India bull housing finance. India bull housing finance जो है वो कल सेलिंग साइड काफ़ी अच्छा ट्रेड लग रहा है कल के लिए। अगर हम यहाँ पे देखें तो अगर कल इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस जो है 200 के नीचे अगर निकलेगा, 200 के नीचे अगर निकलेगा तो हम कौन से लेवल के लिए इसको ट्रेड कर सकते हैं, 193 से लेके 176 तक के टारगेट के लिए जो है इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को जो है कल ट्रेड कर सकते हैं हम, अगर ये 200 के नीचे निकलेगा। बाइंग साइड में इसमें बिल्कुल भी नहीं जा रहा हूँ, बाइंग साइड मेरे को ये ट्रेड बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है। सेलिंग साइड मेरे को ये ट्रेड जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसका जो सेलिंग प्रेशर है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है और जो चार्ट एनालिसिस बोल रही है उसके अकॉर्डिंग जो है ibulhousing फाइनेंस में जो है selling side housing finance, housing finance काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर कल इसके नीचे अगर निकलता है 200 के नीचे, अगर मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे इसको दिखाऊं देखिए यहाँ पे वन डे की टाइम फ्रेम है ये, और अगर कल यहाँ पे देखिए ये एक ट्रेंड लाइन बना रहा है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ट्रेंड लाइन बन रही है। यहाँ पे जब स्टॉक गया वापस यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे इसने इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट किया, फिर वापस से नीचे आया, फिर से इसको ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट किया और वापस जो है ये नीचे की तरफ आ रहा है। तो नेक्स्ट जो सपोर्ट बनती है जहाँ पे फिर से जो है वापस रिट्रेस कर सकता है वो इस लेवल पे बन रही है, इस जो है हॉरिजॉन्टल लाइन पे बन रही है। और ये कौन सा लेवल है, ये 193 का लेवल है और 193 के लेवल को भी अगर ये ब्रीच करता है डेफिनेटली जो है ये सपोर्ट बनेगी इसकी, फिर 176 तक के लेवल के लिए इसकी सपोर्ट बनेगी अगर ये 193 का लेवल भी ब्रीच करता है। तो कल अगर 200 के नीचे निकलता है तो हम 193 के लेवल के लिए जो है इसको ट्रेड करेंगे और हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में इसको जो है 176 का लेवल भी ये जो है ब्रीच करता हुआ नजर आए। तो डेफिनेटली हम जो है कल इसमें सेलिंग साइड जो है लेके चलेंगे इस ibulhousing फाइनेंस को। अगर ये गैप अप ओपन होता है या ऊपर ओपन होता है और ऊपर जाता है तो इसको हाई लेवल पे आप जो है सेल कीजिए, क्योंकि यहाँ वहाँ से आपको एक अच्छा खासा रिटर्न दोबारा देखने को मिलेगा, क्योंकि डेफिनेटली जो है इसमें सेलिंग प्रेशर काफ़ी अच्छा आ रहा है ibulhousing फाइनेंस में। तो हम जो है इसको सेलिंग साइड लेके चलेंगे 176 के टारगेट के लिए। सबसे पहले आप टारगेट रखिए 193 और उसके बाद 176। बाइंग साइड में इसको अभी कंसीडर नहीं करूँगा। बाइंग साइड इसको अगर जाना होगा तो सबसे पहले इसको 210 के ऊपर जो है सस्टेन करना पड़ेगा, क्लोजिंग देनी पड़ेगी, उसके बाद ही हम इसमें बाइंग साइड कंसीडर करेंगे। सो गाइज हमारा जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है HDFC. हमारा जो है वो लास्ट स्टॉक है आज का। तो HDFC में अगर हम बात करें, यहाँ पे देखिए आज HDFC जो है गैप डाउन ओपन हुआ और उसके बाद जो है गिरा। तो अगर कल अगर हम बात करते हैं ये कहाँ ट्रेड कर सकता है, तो HDFC अगर अपने इस लेवल के अगर नीचे निकलता है, यहाँ पे देखिए इस लेवल के अगर नीचे निकलता है 1770 के अगर नीचे निकलता है HDFC, तो हमें 1747 से लेके 1730 तक का जो है लेवल HDFC में कल देखने को मिल सकता है। अगर ये 1770 के नीचे निकलता है तो 1700 730 का लेवल हमें देखने को मिल सकता है कल HDFC में। क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर इस लेवल के नीचे निकला तो जो नेक्स्ट सपोर्ट जो बन रही है HDFC में वो यहाँ पे बन रही है। यहाँ पे देखिए अगर इस लेवल के अगर नीचे निकल रहा तो यहाँ पे इसकी नेक्स्ट सपोर्ट बन रही है इस लेवल पे आके, और ये लेवल है आपका one thousand four one thousand seven hundred forty से लेके वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड थर्टी के बीच में यहाँ पे इसकी सपोर्ट बन रही है। उसके बाद उसके बाद ही जो है HDFC जो है रिट्रेस कर सकता है ऊपर की तरफ। तो अगर बात करें इसकी बाइंग साइड, अगर बाइंग साइड HDFC को जाना होगा तो सबसे पहले अपना ये जो 1800 का जो लेवल है, 1800 का लेवल अगर ब्रीच करता है और उसके ऊपर सस्टेन करता है 10 टू 15 मिनट्स, तो उसके बाद हम इसमें बाइंग साइड जाएंगे कौन से लेवल के लिए, 1830 के लेवल के लिए। क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर इसके ऊपर निकला तो यहीं तभी इसके इस लेवल के अगर ऊपर निकला तो हम इसमें यहाँ तक का लेवल जो है आराम से इसमें देखने को मिल सकता है। 1830 का लेवल इसमें आराम से देखने को मिल सकता है अगर ये 1800 के लेवल के ऊपर निकलता है। और अगर 1830 का लेवल भी ब्रीच करता है तो हमें 1840 तक का और 50 तक का भी लेवल जो है इसमें देखने को HDFC में मिल सकता है। सो गाइस, जो भी मैंने आपको लेवल बताया है प्लीज़ आप उनको कंसीडर कीजिएगा। जो भी मैंने अगर Market जो है गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है तो Price Action trading की हेल्प से जो है आप ट्रेड कीजिए, आपको अच्छा खासा जो है प्रॉफिट होगा। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप मेरे साथ मेरे TELEGRAM चैनल पे जुड़ना चाहते हैं तो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके जो है क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। या तो आप जो है टेलीग्राम में जाके जो है सर्च कर सकते हैं Stocks&Gains, वहाँ पे मेरा चैनल है Stocks&Gains, आप वहाँ पे जाके जो है मेरे साथ जो है ज्वाइन कर सकते हैं। मैं लाइव Market आवर्स में वहाँ पे अपने व्यूज़ और आइडिया जो है शेयर करता रहता हूँ, जो डेफिनेटली जो है आपको लाइव Market में हेल्प करेंगे और अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं मेरे आइडियाज़ और व्यूज़ से। अगर आप वहाँ पे ज्वाइन करते हैं तो डेफिनेटली आपको अच्छा खासा प्रॉफिट जो है आप Market से कमा पाएंगे। सो गाइज़ आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में हम फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।